पीएम नरेंद्र मोदी हाल ही में लक्षद्वीप पहुंचे थे, जिसके बाद ये छोटा सा द्वीप पूरे देश में सुर्खियों में आ गया। इसके साथ ही 7 जनवरी को गूगल पर सबसे अधिक सर्च किए जाने वाला कीवर्ड भी लक्षद्वीप रहा। खासकर ट्रैवल बुकिंग जो साइट्स हैं उन पर लक्षद्वीप को सबसे अधिक सर्च किया गया था, जिसके बाद जो फिल्म स्टार्स हैं और जो क्रिकेटर्स हैं उन्होंने भी अपने जो सोशल मीडिया पर है वो लक्षद्वीप जाने को लेकर एक कैंपेन चलाया था। लेकिन आजादी के समय जब देश का बंटवारा हुआ तब लक्षद्वीप पर भारत और पाकिस्तान दोनों की नजरें थी और उस वक्त के गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल को लक्षद्वीप के भौगोलिक महत्व का अंदाज था। ऐसे में जो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे उनकी राजनीतिक सूझबूझ के चलते लक्षद्वीप भारत का अभिन्न अंग बन पाया। आइए जानते हैं भारत ने कैसे पाकिस्तान को मात देते हुए लक्षद्वीप पर कब्जा जमाया। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य आत्रे और आप देख रहे हैं the Nagari news. इन दिनों पूरे देश के अंदर जो लक्षद्वीप है उसको लेकर चर्चाएं चल रही हैं। खासकर सोशल मीडिया पर जो कैंपेन है वो चलाए जा रहे हैं कि अब मालदीव नहीं बल्कि मालदीव के अलावा जो लक्षद्वीप है उस पर भारतीयों को घूमने जाना चाहिए, क्योंकि मालदीव से भी खूबसूरत लक्षद्वीप को बताया जा रहा है। इन सबकी शुरुआत पीएम नरेंद्र मोदी के लक्षद्वीप की जो विजिट है उसके बाद हुई। उन्होंने कुछ फोटोग्राफ्स जब अपने सोशल मीडिया पर डाले तो उसके बाद से एकाएक सोशल मीडिया पर लक्षद्वीप को लेकर जो चर्चाएं हैं वो शुरू हो गई। आज हम आपको बताते हैं कि बंटवारे के बाद लक्षद्वीप भारत का अभिन्न अंग कैसे बना। कुछ ऐसी कहानियां हैं जिसको लेकर लक्षद्वीप जो है चर्चाओं में रहा है। खासकर बौद्ध धर्म से जुड़ी कुछ कहानियों के अंदर लक्षद्वीप का जिक्र सुनने को मिलता है और अगर इन कहानियों की माने तो बताया जाता है कि बौद्ध भिक्षु संघमित्र ने इन द्वीपों पर गए थे। चेरा साम्राज्य इन द्वीपों को कंट्रोल करता था और माना जाता था कि छह सौ इकसठ ईस्वी में मदीना से शेख उबैदुल्ला यहाँ पहुंचे थे और इस्लाम का प्रचार किया था। इसके साथ ही एंड्रोड द्वीप में उनकी कब्र भी आज भी वहां पर बताई जाती है। इसके अलावा अगर बात करें तो ग्यारहवीं शताब्दी में केरल के साथ जो द्वीप थे उनपे भी जो चोल साम्राज्य के जो अधीन थे, केरल साम्राज्य के जो द्वीप, वो भी लोग यहाँ पर गए थे और पुर्तगाली टीपू सुल्तान से होते हुए अठारह शताब्दी में यहाँ पहुंचे। और यहाँ जो ब्रिटिश शासन था उस समय जब भारत में जब ब्रिटिश शासन था तो उस समय पूरे तरीके से लक्षद्वीप पर ब्रिटिश का कंट्रोल हो गया था और यह लगभग आजादी यानी उन्नीस सौ सैंतालीस तक रहा। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आजाद हुआ और उस दौरान जब देश का बंटवारा भी हुआ तो अलग-अलग जो रियासतें थी वो भारत और पाकिस्तान में शामिल हो रही थी। हालांकि उस समय लक्षद्वीप पर दोनों ही देश की नजर नहीं थी, लेकिन जैसे ही ये बंटवारा पूरा हुआ और जब लक्षद्वीप अलग-थलग पड़ा हुआ था तो एकाएक भारत और पाकिस्तान की नजर इस पर गई। लेकिन हम आप, आपको यह बताना चाहते हैं कि यहाँ की अधिकांश जो आबादी है वो मुस्लिम थी, लेकिन इसके बाद भारत के मालाबार कोस्ट से इसको जोड़ा गया था, या कह सकते हैं कि ये मालाबार कोस्ट से जुड़ा हुआ था। ऐसे में उस समय के जो आ, उस वक्त के गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल को लक्षद्वीप के भौगोलिक महत्व का अंदाजा था। उनको लगता था कि लक्षद्वीप भारत का अभिन्न अंग हो सकता है और भविष्य में इसमें कुछ ऐसी संभावनाएं उनको नजर आई जिसको लेकर उन्होंने कुछ चर्चाएं की और उनकी राजनीतिक सूझबूझ को देखते हुए उन्होंने मुदलियार बंधुओं को शिप और जवानों के साथ लक्षद्वीप जाने को कहा था। रामास्वामी मुदलियार मैसूर के चौबीसवें और आखिरी दीवान थे। उसी दौरान पाकिस्तान ने भी अपना युद्धपोत लक्षद्वीप की तरफ भेजा। तब तब तक भारत पूरी तरीके से लक्षद्वीप पर कब्जा कर चुका था और भारतीय तिरंगा लक्षद्वीप पर लहरा रहा था। ऐसे में पाकिस्तान की ओर से जो युद्धपोत गया था वो बेरंग ही वापस लौट गया। और अब आपको बताते हैं कि आजादी के बाद और भारत ने जब लक्षद्वीप को अपने अधीन में लिया तो उसके बाद कैसे इसका पुनर्गठन किया गया। दरअसल 1956 में राज्यों के पुनर्गठन के वक्त लक्षद्वीप को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया। 1973 के बाद इसका नाम लक्षद्वीप रखा गया। लक्षद्वीप 1973 के बाद रखा गया और इससे पहले लक्षद्वीप को लक्काद्वीप, मिनिकॉय या अमीन दीवी के नाम से जाना जाता था। अगर लक्षद्वीप के भौगोलिक स्थिति की यहाँ पर बात की जाए तो यह छोटे बड़े जो 36 द्वीपों का एक समूह है यहाँ पर, जिनमें से सिर्फ 10 द्वीपों पर ही लोग यहाँ पर रहते हैं। ऐसे में अब जो भारत का जो पर्यटन उद्योग है वो लगातार संभावनाएं लक्षद्वीप के अंदर तलाश रहा है। कुछ बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स माने जा रहे हैं कि अब लक्षद्वीप पर आएंगे, लेकिन आज भी अगर लक्षद्वीप के लोगों की आजीविका का साधन की अगर बात करें तो मछली पकड़ना और नारियल की खेती करना है। राजनीतिक अगर मसले की बात करें या फिर कहें कि राजनीतिक क्या हालात लक्षद्वीप में अब तक रहे हैं, तो लक्षद्वीप सिर्फ एक लोकसभा सीट है, यानी पूरे लक्षद्वीप में जो 36 छोटे बड़े द्वीप हैं उनमें एक लोकसभा सीट है। यहाँ का प्रशासक केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त किया जाता है, क्योंकि यह एक केंद्र शासित प्रदेश है। अब बात करते हैं कि अगर जिस तरह से अब एक नया जो जिस तरह से सोशल मीडिया पर लगातार लक्षद्वीप को लेकर चर्चाएं रही, उसे खोजा गया और एक नया टूरिस्ट डेस्टिनेशन विकसित करने की यहाँ पर बात की जा रही है, लेकिन लोगों के मन में ये शंका भी बनी हुई है कि आखिर लक्षद्वीप पहुंचा कैसे जाए, किन ऐसे डॉक्यूमेंट्स की वहां जरूरत पड़ती है, क्या उसकी प्रक्रिया होती है, उसके बारे में यहाँ पर बात करते हैं। लक्षद्वीप में एंट्री के लिए जो है परमिट की अभी भी जरूरत यहाँ पर है। ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स के अलावा यहाँ पर ऑफलाइन डॉक्यूमेंट्स भी देखे जाते हैं और हवाई मार्ग के अलावा आप समुद्री मार्ग से भी लक्षद्वीप पर पहुंच सकते हैं, लेकिन इससे पहले आपको परमिशन लेनी पड़ेगी। लक्षद्वीप प्रशासन की ओर से एक क्लियर सर्टिफिकेट भी जो है जारी किया जाता है वहां के विजिटर्स जब वहां घूमने लोग जाते हैं, और इसके अलावा वहां पर लोकल जो पुलिस स्टेशन है उसकी ओर से वेरिफिकेशन भी किया जाता है। लक्षद्वीप के निर्माण कार्य को लेकर एक चर्चा ये भी चल रही है कि अगर यहाँ पर निर्माण कार्य अब बढ़ते हैं तो जो इकोसिस्टम है उसके जो बिगड़ने का है वो खतरा भी यहाँ पर मंडरा सकता है। पिछले दिनों जब अगत्ती में जब एक रनवे का निर्माण यहाँ पर शुरू किया गया था तो उसे बीच में ही रोकना पड़ा था, क्योंकि इससे कुछ कछुओं के जो आवास पर है असर पड़ना शुरू हो गया था। ऐसे में अब लगातार चर्चा ये भी चल रही है कि अगर वहां पर बड़ी-बड़ी होटल्स बनती हैं, रिजॉर्ट बनते हैं, तो उसके बाद जो इकोसिस्टम है लक्षद्वीप का वो यहाँ पर बिगड़ सकता है। हालांकि ये जो लक्षद्वीप पर हमेशा जो परिस्थितियां हैं वो यहाँ पर बरकरार रह सकती है और ये भी माना जाता है कि ये जो ह्यूज लेवल पर कंस्ट्रक्शन या बदलाव हुए तो यहाँ का नेचर खत्म हो सकता है। और इसके अलावा अगर बात करें तो इंटरनेट कनेक्टिविटी या फिर अपने मोबाइल की बात करें, जो टूरिस्ट यहाँ पर जाते हैं तो उनको किस तरह की फैसिलिटी फिलहाल यहाँ पर मिल रही है। लक्षद्वीप में इंटरनेट कनेक्टिविटी लिमिटेड है, केवल बीएसएनएल ये एक ऐसा सर्विस प्रोवाइडर है जो जो नेटवर्क यहाँ पर उपलब्ध कराता है। टूरिस्ट का फोन यहाँ पर काम नहीं करता है क्योंकि और कोई मोबाइल फोन का जो कंपनी का नेटवर्क है वो यहाँ पर मौजूद नहीं है। नेटवर्क नहीं होने से डिजिटल पेमेंट और कार्ड पेमेंट में भी काफी तरह की दिक्कतें यहाँ पर देखने को मिलती है। हालांकि अब जिस तरह से यहाँ का विकास किया जा रहा है, टूरिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर जो है विकसित किया जा रहा है, इसके बाद हो सकता है कि कुछ ऐसी बड़ी कंपनियां भी अपने जो प्रोजेक्ट्स हैं वो यहाँ पर लेकर आ सकती हैं। भारत सरकार वहाँ के मिनिकॉय द्वीप पर एक एयरपोर्ट भी बनाने जा रही है, जिसके बाद जो कॉमर्शियल और जो फाइटर जेट्स हैं, मिलिट्री एयरक्राफ्ट्स हैं, उनका संचालन भी वहां पर हो सकेगा। अभी एक प्रस्ताव पूरा बनाकर सरकार के पास भेजा गया है और माना जा सकता है कि जब पीएम नरेंद्र मोदी ने वहां पर विजिट किया है तो जरूर कोई ना कोई ऐसा प्रोजेक्ट उनके दिमाग में होगा और जल्द ही लक्षद्वीप एक ऐसा टूरिस्ट पैलेस बनेगा जो निश्चित तौर पर भारतीय और विदेशियों की पहली पसंद बनेगा। फिलहाल के लिए इतना ही। आप जुड़े रहिए the Nagari news के साथ।